प्रदेश के पेंशनरों को पेंशन से संबंधित आ रही दिक्कतों को घरद्वार पर हल करने और प्रदेश सरकार के संशोधित किए जा रहे नियमों से अवगत करवाने के उद्देश्य से हमीरपुर के हमीर भवन में दो दिवसीय पेंशन अदालत का आयोजन किया गया, जिसका शुभारंभ उपायुक्त हमीरपुर डॉक्टर ऋचा वर्मा ने किया। तो वहीं कार्यक्रम की अध्यक्षता लेखा अधिकारी हरीश जुल्का ने किया। इस समारोह में लगभग 150 से 160 डी.डी.ओ, जिला कोषाधिकारी एवं पेंशन कल्याण संघ के पदाधिकारियों ने भाग लिया। लेखा अधिकारी हरीश जुल्का ने बताया कि पेंशन संबंधित समस्याओं का मौके पर ही निपटारा करने के उद्देश्य से पेंशन अदालत का आयोजन किया गया है। उन्होंने बताया कि इस पेंशन अदालत के माध्यम से सरकार के नए नियमों की जानकारी दी गई और पेंशन संबंधी समस्याओं का मौके पर ही निपटारा किया गया।
मुख्य उद्देश्य होता है कि हमारे पेंशनर्स जो डी हमीरपुर से डीडीओज हैं तथा बाकी जो लोग हैं जो ऋण से संबंधित जिनकी समस्याएँ या पेंशन से संबंधित जिनकी समस्याएँ हैं, उनका तुरंत स्थान पर ही समाधान करने का हमारा प्रोग्राम होता है। हमारे महालेखाकार महोदय कुलवंत सिंह जी ने ये अभियान शुरू किया पिछले दो साल से कि हम हर एक डिस्ट्रिक्ट में जाकर पेंशन अदालत लगाएँगे। उसी डिस्ट्रिक्ट के जो पेंशनर्स हैं, जो लोनीज हैं या वहाँ के जो डीडीओज हैं, उन सबको अवेयर करेंगे कि नियमों और कानूनों में जो पिछले दिनों परिवर्तन हुए हैं, हिमाचल सरकार द्वारा जो परिवर्तन किए गए हैं, उसकी जानकारी देंगे तथा पेंशनर से संबंधित जो भी उनकी समस्याएँ हैं वो स्पॉट पर ही उनका समाधान किया जाएगा। ये अदालत वाली कोई बात नहीं, सिर्फ समस्याओं को समाधान करना तथा पेंशनर्स की जो क्यूरीज हैं या ऋण मामलों की जो लोगों की क्यूरीज हैं कि किस तरह से उनके मामले स्टेट गवर्नमेंट के पास लंबित हैं या महालेखा कार्यालय उसमें किस तरह से उनको मदद कर सकता है, उनकी सहायता कर सकता है तथा डीडीओज को बदले हुए नियमों कानूनों के तहत किस तरह से कार्य करने के लिए प्रोत्साहित किया जाए, ये इसका उद्देश्य रहता है।
जुल्का ने बताया कि दो साल से चले हुए इस अभियान के तहत गत वर्ष प्रदेश के चार जिलों में इसका आयोजन हो चुका है और इस साल का ये पहला आयोजन हमीरपुर जिला में किया गया है। इसके बाद अगली पेंशन अदालत मई माह में किन्नौर में आयोजित की जाएगी, जिसमें नियमानुसार मामलों का निपटारा किया जाएगा।
ये दो साल से चले हुए इस अभियान में पिछले साल हमने चार जगह पर, चार डिस्ट्रिक्ट्स में शिमला, सोलन, नाहन और बिलासपुर में इस पेंशन अदालत का आयोजन किया और आज इस वर्ष की पहली पेंशन अदालत हमीरपुर में, हमीर भवन में आयोजित की जा रही है, जिसका शुभारंभ यहाँ के डीसी डॉक्टर ऋचा वर्मा ने इसका शुभारंभ किया तथा महालेखाकार महोदय ने इसका प्रेसिडेंट इसका प्रेजाइड ओवर किया। और इस इसके बाद हमारा जो अगली जो पेंशन अदालत लगेगी वो मई महीने में किन्नौर में आयोजित की जाएगी, जिसमें वहाँ के डिस्ट्रिक्ट के जितने भी पेंशनर्स होंगे, लोनीज होंगे तथा वहाँ के जो डीडीओज होंगे उनको नियमों कानूनों से तथा उनकी जो क्यूरीज हैं, उनकी जो समस्याएं हैं, उनका स्पॉट पर ही समाधान करना इसका उद्देश्य है।
HTODAY के लिए हमीरपुर से अश्विनी की रिपोर्ट।